हेलो एवरीवन, आज है फोर्थ अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Vakrangee लिमिटेड के बारे में। देखिए, एक वक्त का दमदार शेयर हुआ करता था, पाँच सौ रुपये से भी ऊपर ट्रेड हुआ करता था ये शेयर। उसके बाद कॉरपोरेट गवर्नेंस के आरोप लगे इनके ऊपर और शेयर टूट के ऐसा बिखरा ऐसा बिखरा कि अभी तक संभल नहीं पाया है। हालांकि एक प्राइस रेंज में ये अटकता ज़रूर है और वहाँ से बाउंस बैक भी दिखाता है और वहाँ से एक लेवल रेजिस्टेंस पर पहुँच के गिरावट भी दिखाता है। वीडियो में हम उन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो बात करते हैं Vakrangee लिमिटेड की। चालीस रुपये का शेयर है, हल्की सी तेज़ी आज के दिन में देखने को मिली है। देखिए, पिछले कुछ दिनों से ना मार्केट भैया सबको बढ़िया पैसा बना के दे रहा है। पिछले हफ्ते भी भैया लोगों को माला माल बनाया और आज तो भैया इसने अलग ही लेवल का स्वैग दिखाया था मार्केट ने, बढ़िया तेजी पकड़ी इसने। लेकिन फिर भी पिछले एक महीने में चार परसेंट का ग्रोथ Vakrangee में है। तेजी आई जरूर थी, चौवालीस तक पहुंचा, वापस टूट के बिखरा, वापस तेजी आई, वापस उसी लेवल पर आ गया। एक साल में अगर देखें तो पिछले एक साल में Vakrangee के शेयर में चालीस परसेंट का ग्रोथ नजर आया है। लेकिन लेकिन आप देखिए छब्बीस के करीब था, ऐसी तेजी पकड़ी सत्तर रुपए तक पहुंच गया ये, सत्तर रुपए तक टूट गया, तेजी आई, टूट गया, तेजी आई, टूट गया, तेजी आई। तो सत्तर रुपए पहुंचने के बाद ये लगातार अगर देखें तो नीचे की तरफ आया है। लेकिन एक सपोर्ट अगर हम देखें तो तीस रुपए के आसपास इसका बनता हुआ नजर भी जरूर आया है। और पहला सपोर्ट चालीस रुपए के आसपास इसका देखने को मिला है और जो दूसरा सपोर्ट है वो तीस रुपए के आसपास इसका देखने को मिल रहा है। लेकिन एक चीज यहाँ पर क्लियर है कि अगर मैं आपको लॉन्ग टर्म का ग्राफ दिखाऊं, ठीक है, तो दस साल का भी अगर हम ग्राफ एक बार देख ही लेते हैं तो दस साल का अगर हम ग्राफ देखें तो तीन सौ पैंसठ परसेंट का ग्रोथ जरूर देखिए। आठ रुपए का शेयर था जो दौड़ना शुरू किया शुरू किया शुरू किया, पाँच सौ रुपये से ऊपर निकला और जैसे ही एलिगेशंस इनके ऊपर लगे ऐसी पिटाई हुई शेयर की, ऐसी पिटाई हुई कि ये टूट के बिखर गया। लेकिन अगर देखा जाए तो शेयर टूट के बिखरा जरूर, फिर तेजी दिखाई, फिर गिरावट आई, फिर तेजी दिखाई। लेकिन जो गिरावट के बाद अगर देखें तो कोई बड़ी तेजी यहाँ पर अभी भी हमें देखने को मिली नहीं है। और यहाँ पर एक चीज क्लियर है, आप देखें यहाँ पर नीचे खरीदारी के मौके हैं, अगर ये ऊपर जाएगा तो भैया बेचो और निकल लो। अब ये वो शेयर नहीं है जहां पर आप ये मान के चलो कि मैं इसको दस साल के लिए भूल जाऊंगा। ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन खास करके जब मार्केट अपने ऑल टाइम हाइज पे बैठा हो तब ऐसे शेयर्स में भैया शॉर्ट टर्म की पोजीशन बनाना सही रहता है। ऊपर के लेवल पर बेचो, नीचे के लेवल पर खरीदो। नीचे के लेवल पर डेफिनेटली यहाँ पर खरीदने का मौका बनेगा Vakrangee में, इस बात में कोई शक नहीं है। और ये one of the risky share मैं मानता हूँ कि यहाँ पर पैसा बनेगा तो बहुत ज़्यादा बनेगा और नहीं बनेगा तो आपको दो तीन साल के लिए अटका के भी रखेगा अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए जाओगे यहाँ पर तो।
स्मॉल कैप शेयर है, चार हज़ार तीन सौ करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम की मैं बात करूँ तो तैंतीस लाख का इसका वॉल्यूम ट्रेड है, कोई खास वॉल्यूम ट्रेड नहीं देखने को मिल रहा है, कोई इंटरेस्ट लोगों का भी यहाँ पर नहीं है खरीदारी को लेकर। प्रमोटर के पास बयालीस पॉइंट छह परसेंट की होल्डिंग है, nine point seven one F I S की होल्डिंग है, खरीदारी करी है थोड़ी बहुत। Zero point zero four mutual fund, six point three two insurance company के पास देखने को मिले हैं। और डिविडेंड की मैं बात करूँ तो भैया डिविडेंड अभी भी पे कर रहा है, धीरे धीरे भले ही शेयर टूट रहा है लेकिन दस परसेंट का अभी भी डिविडेंड आपको पे करता हुआ नजर आ रहा है ये शेयर, मतलब दस पैसा पर शेयर का डिविडेंड है। Vakrangee के बारे में अगर हम देखें तो सात प्रतिशत लोग खरीद बेचने की बात करें according to Money Control user, छियासी परसेंट लोग खरीदने की बात करें, सेवन परसेंट लोग यहाँ पर होल्ड करने की नसीहत आपको देते हुए नजर आ रहे हैं। रेवेन्यू इसके लगातार टूटे हैं। देखिए जब शेयर पाँच सौ पे था तब छह हज़ार पाँच सौ करोड़ के रेवेन्यू थे, ठीक है। जब टूटना शुरू हुआ पंद्रह सौ करोड़, छह सौ पचासी करोड़, तीन सौ चौदह करोड़, तो नहीं अच्छे रेवेन्यू है, टूट रहे हैं इनके रेवेन्यू। प्रॉफिट अगर हम देखें तो हाँ प्रॉफिट इंक्रीज हो रहे हैं, जबकि उससे उलट आप देखिए छह सौ अस्सी करोड़ के बाद पच्चीस करोड़ का प्रॉफिट था, फिर इकहत्तर और फिर बासठ करोड़ का प्रॉफिट, तो प्रॉफिट एटलीस्ट थोड़ा बहुत इंक्रीजिंग मोड में तो जरूर देखने को मिल रहा है इसका, ये हम कह सकते हैं। और तो और जो हाल फिलहाल के जो रिजल्ट्स आए थे उसके अकॉर्डिंग इनका जो नेट सेल था वो एक सौ पचास करोड़ के आसपास का था, जो कि बहुत अच्छा मैं मानता हूँ, क्योंकि अगर देखा जाए तो कंपनी का पिछले पूरे साल का जो आप देख सकते हैं कि जो रेवेन्यू था वो सिर्फ था तीन सौ चौदह करोड़, तो एक ही क्वार्टर में एक सौ पचपन करोड़ के आसपास का रेवेन्यू, जो कि अच्छी बात है। और प्रॉफिट जो भैया देखने को मिला है बासठ करोड़ पूरे सालाना प्रॉफिट, जो इस बार तेईस चौबीस करोड़ का नजर आया, जो कि ये भी बहुत अच्छी बात है। अगर इसी तरीके से ग्रो होता रहा तो डेफिनेटली अच्छी बात होगी, कंपनी धीरे धीरे ट्रैक पे लौटती आएगी, ऐसा हम कह सकते हैं। खरीदने का अभी भी सही मौका है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहे हैं। पी रेशियो देखिए महंगा है, ये अड़सठ का इसका पी है, जबकि सेक्टर पी सैंतीस है। तो कह सकते हैं कि भैया महंगे वैल्यूएशन के ऊपर शेयर जरूर ट्रेड करा है। एक बहुत बड़ी नहीं छोटी सी खबर है कि वक्रांग Vakrangee ने भैया टाइप किया है बिग हार्ट एग्रो के साथ और लॉन्च किया है एग्री सर्विस अक्रॉस इस प्लेटफॉर्म। अपने प्लेटफॉर्म पर एग्री सर्विसेज इन्होंने लॉन्च की है, जो कि अच्छी बात है। अब देखिए under this deal Vakrangee through its next generation Kendra and Bharat Easy Pay app will now be able to provide wide range of quality input such seeds, pesticides for देखिए मतलब इनके जो Vakrangee केंद्र आपको हर जगह देखने को मिल जाएंगे, वहां पे भैया वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे कि भैया कौन से जो बीज अच्छे होते हैं, पेस्टिसाइड्स कौन से यूज़ करनी चाहिए, फर्टिलाइजर, न्यूट्रिशंस, इम्प्लांट्स जो होते हैं, तो वो सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाने का काम करेगी। Power of data science technology, ये सारी चीज़ें आपको जो अलग अलग गाँव में है वहाँ तक पहुँचाने का काम ये कंपनी कर रही है।
जो कि मेरे हिसाब से बहुत अच्छी बात है। और Vakrangee मेरे हिसाब से इसकी इनके Vakrangee केंद्र काफ़ी जगहों पर फैले हुए हैं, आप देखने की कोशिश करेंगे। और देखिए सरकारी जो स्कीम्स होती है वो इनके Vakrangee केंद्रों पर आपको प्रोवाइड कराई जाती है। आप देखेंगे तो कई सारी अलग अलग जगहों पर है, सत्ताईस स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज, एक दो पाँच सौ बीस से भी ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट्स में ये कम ये इनके केंद्र है। छः चार हज़ार छः सौ बीस से भी ज़्यादा पोस्टल कोड्स पे देखने को मिल जाएंगे ये। तो जो हम कहते हैं ना कि भैया गाँव तक इनकी पहचान है, तो वो आप यहाँ पर कह सकते हो, ठीक है। Vakrangee को लेकर अगर हम देखें भैया, अगर मैं होल्डिंग्स की बात करूँ, शेयर होल्डिंग्स की बात करूँ, कौन खरीद रहा है कौन बेच रहा है, तो पता चल रहा है कि forty two point sixty percent promoter के पास है। अगर सितंबर में देखें तो उतनी ही थी, लेकिन एक सरप्राइजिंग फैक्ट यहाँ पर यह है कि सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में रिटेल और अदर्स के पास forty one point zero nine percent की होल्डिंग थी, जिसमें से कोर जो रिटेल इन्वेस्टर्स थे, मतलब आप और हमारे जैसे लोग, उनके पास fourteen point eight seven percent की होल्डिंग थी। आज उनकी होल्डिंग जो है वो कम हुई है thirteen point seven one percent. मतलब जो रिटेल इन्वेस्टर है वो धीरे धीरे यहाँ से दूर जा रहे हैं, जबकि म्यूचुअल फंड खरीदारी कर रहे हैं जो थे ही नहीं म्यूचुअल फंड पिछले साल तक, आज zero point zero four percent की होल्डिंग लेकर बैठे हुए हैं। डोमेस्टिक वाले जहां थे वहीं पर अटके हुए हैं, एफ I else वाले भी जहां थे वहीं पर उसी के आसपास अटके हुए, ज़्यादा कोई फर्क देखने को नहीं मिल रहा है। Vakrangee को लेकर मैं इतना ही कहूंगा कि हाँ, तीस से चालीस रुपए के आसपास शेयर अगर आपको मिलता है, मतलब तीस से पैंतीस के आसपास शेयर मिलता है, खरीदारी करो, और पचास रुपए से ऊपर निकलता है प्रॉफिट लो और निकल लो। ये अभी के लिए आप कर सकते हो, ठीक है। और लॉन्ग टर्म में मुझे लगता है कि देखिए कंपनी में रिवाइवल आना चाहिए, क्योंकि इनकी जो पकड़ है, मजबूती है, वो भैया गाँव तक बहुत ज़्यादा है। और जिस तरीके से कंपनी परफॉर्म कर रही है, इनके रेवेन्यू भी इंक्रीज हो रहे हैं और इनके प्रॉफिट्स भी इंक्रीज हो रहे हैं। तो लॉन्ग टर्म में ग्रोथ आनी चाहिए, लेकिन उसमें लंबा इंतजार लगेगा। तो शॉर्ट टर्म के लिए तीस पैंतीस आसपास खरीदो, पचास के आसपास बेचो। और अगर आपका नज़रिया लॉन्ग टर्म का भी है तो भी मेरे हिसाब से तीस पैंतीस पे अगर अगर आप खरीदारी करोगे तो भी आप नुकसान में नहीं रहोगे, ये मेरा मानना है लॉन्ग टर्म के लिए भी। तो बाकी मर्जी आपकी है, आपको क्या करना है। शॉर्ट टर्म के निवेशक हो आप, लॉन्ग टर्म के निवेशक हो, उस हिसाब से आप यहाँ पर फैसला ले सकते हो। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर आप पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो। Vakrangee के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.